Hello everyone, welcome back to the channel. Agriculture income को हम लोग इनकम टैक्स रिटर्न में कैसे दिखाते हैं? अगर आपको कोई भी agriculture income होती है तो वो पूरी तरह से एग्जेम्प्ट है इनकम टैक्स में, लेकिन अगर आपको agriculture के साथ साथ अदर इनकम भी हो रही है, जैसे कि आपको सैलरी रिसीव हो रही है या आपको रेंटल इनकम आ रही है या आप कोई बिजनेस भी करते हैं apart from your agriculture activity, तो उस केस में ये agriculture income आपकी अदर इनकम के साथ में क्लब हो जाती है और दोनों पर टैक्स निकाला जाता है। आपकी agriculture income पर जितना भी टैक्स बनता है उसका आपको रिबेट मिल जाता है, लेकिन ये दोनों इनकम आपकी क्लब करके ही इनकम टैक्स की कैलकुलेशन होती है। थोड़ा सा डिफरेंट है फॉर्मूला इसके लिए कि किस तरह से agriculture income के लिए कैलकुलेशन की जाती है जब आपकी agriculture income भी हो साथ में अदर इनकम भी हो। अगर अदर इनकम नहीं है, सिर्फ agriculture income है, सिर्फ आपकी खेती है या कोई प्लॉट है जिसमें कि आप सब्जी वगैरह फसल उगाकर आप उसको बेचते हैं और वहाँ से आपकी सेल प्रोसीड्स आती हैं, तो इस तरह की आपकी सिर्फ अगर agriculture income है तो कोई भी टैक्स नहीं लगता है, पूरी तरह से ये एग्जेम्प्ट है। आज के वीडियो में हम I T R one और I T R to दोनों में ही देखेंगे कि कहाँ पर हमें agriculture income को शो करना है और किस तरह से आपको agriculture income का रिबेट मिलता है। सबसे पहले आ जाते हैं I T R one पर। यहाँ पर हम रिटर्न समरी पर आएंगे। सबसे पहले अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशंस को हमने कंफर्म कर लिया है। इसके बाद है gross total income. Gross total income को हम जब ओपन करेंगे, सबसे पहले सैलरी एग्जेम्पशंस आते हैं, कंटिन्यू कर देंगे। अब आप सबसे नीचे आ जाएंगे, ग्रॉस टोटल इनकम के नीचे आपको यहाँ पर मिलता है एग्जेम्प्ट इनकम। I T R one में हमारे पास सिर्फ पाँच हज़ार रुपये तक की agriculture income दिखाने का ऑप्शन है। अगर आपकी इनकम पाँच हज़ार से ज़्यादा की हो रही है तो आप I T R to को फाइल करेंगे। Agriculture income हमें कहाँ कहाँ से हो सकती है? या तो आपके पास कोई खेत है जिसमें कि आप फसल उगाकर उसे बेच रहे हैं, या फिर आपने अपने agriculture लैंड को रेंट पे दिया हुआ है, आपको रेंटल इनकम आ रही है, या फिर आपने उसे लीज पे दिया हुआ है। इस तरह की एक्टिविटीज़ को agriculture income ही माना जाता है। लेकिन अगर उस खेत में जो भी फसल उग रही है उसको आप प्रोसेस फॉर्म में बेच रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आप अपने उस agriculture लैंड में फ्रूट्स को ग्रो करते हैं और उन फ्रूट्स को आप प्रोसेस करके उनका जूस निकाल के बेच रहे हैं, तो वो आपकी agriculture income नहीं है। डायरेक्टली फ्रूट्स को बेचने पर जो आपको इनकम होती है, जो सेल प्रोसीड्स आपको मिलती है, वही आपकी agriculture income है। तो पाँच हज़ार रुपये से कम की अगर आपकी agriculture income है तो आप I T R one में दिखा देंगे। यहाँ पर एग्जेम्प्ट इनकम में ऐड अनदर करेंगे। नेचर ऑफ एग्जेम्प्ट इनकम, यहाँ पर आपको सबसे पहले मिल जाएगा agriculture income less than और इक्वल टू फाइव थाउजेंड। यहाँ पे सेलेक्ट करना है, यहाँ पर वैल्यू दे देनी है और ऐड कर देंगे। एग्जेम्प्ट इनकम यहाँ पर ऐड हो गई है, इस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, ये पूरी तरह से आपकी एग्जेम्प्ट इनकम है। अब बात करते हैं I T R to की, जहाँ पर कि आपके पास अदर इनकम भी है और अदर इनकम के साथ में आपकी ये agriculture income क्लब हो जाती है। अब हमने I T R two open कर लिया है। यहाँ पर हम सबसे पहले यहाँ पर सबसे पहले हम शेड्यूल्स को सेलेक्ट करेंगे। जब आप इनकम के हेड में जाएंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा एग्जेम्प्ट इनकम का शेड्यूल।
शेड्यूल एग्जेम्प्ट इनकम यहाँ से आपको टिक कर लेना है तो ये शेड्यूल आपका रिटर्न फॉर्म में आ जाएगा। यहाँ से आपको टिक कर लेना है। अगर आपने इसे यहाँ पर टिक नहीं किया तो बाद में आप ढूंढते रह जाएंगे कि आपको एग्जेम्प्ट इनकम कहाँ पर एंटर करनी है। तो जितने भी शेड्यूल्स आपको एंटर करने हैं वो आप पहले से यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। जो भी आपको इनकम दिखानी है या फिर जो भी आपको डिडक्शंस दिखाने हैं वो यहाँ से पहले सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हम कंटिन्यू कर देते हैं। अब हम सबसे पहले इसमें अदर इनकम को ऐड कर लेते हैं, तभी आपको पता चलेगा कि किस तरह से यहाँ पर रिबेट मिलता है। तो हम इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में अपनी थोड़ी सी इनकम दिखा देते हैं। ऐड अनदर पर क्लिक करके हमने यहाँ पर रेंटल इनकम दिखा दी, रेंटल इनकम फ्रॉम मशीनरी। ये हम फॉर एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं। आपके केस में ये रेंटल इनकम मशीनरी से हो सकती है, रेंटल इनकम प्रॉपर्टी से हो सकती है, आपकी सैलरी इनकम भी हो सकती है, आपका कैपिटल गेन भी हो सकता है। तो ये जस्ट फॉर एग्जाम्पल है। हमने साढ़े छः लाख की यहाँ पर अपनी रेंटल इनकम दिखा दी, इसे ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर हमने अपनी अदर इनकम दिखा दी है। अब हमें अपने एग्जेम्प्ट इनकम के शेड्यूल में जाना है, जहाँ पर कि हम अपनी agriculture income दिखाएंगे, जो कि हमारी पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा की हो रही है। शेड्यूल एग्जेम्प्ट इनकम, यहाँ पर आपको सबसे पहले इंटरेस्ट इनकम का कॉलम मिलता है, जिसमें कि आप पीपीएफ का इंटरेस्ट दिखा सकते हैं या और कहीं से भी कोई इंटरेस्ट आ रहा है जो कि एग्जेम्प्ट है वो दिखा सकते हैं। Agriculture income सेकंड नंबर में मिलता है, यहाँ ऐड डिटेल्स करेंगे। अब यहाँ पर है ग्रॉस agriculture एसेट्स, यहाँ पर जितनी भी आपको सेल प्रोसीड्स आ रही हैं वो वैल्यू आप दे देंगे। मान लेते हैं कि डेढ़ लाख रुपए की हमारी agriculture income है। एक्सपेंडिचर इनकर्ड ऑन agriculture, अगर आप कोई खर्चा दिखाना चाहते हैं agriculture income से तो वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। अगर आपने कोई हिसाब किताब रखा है कि आपको कितना खर्चा हुआ इसमें, मान लेते हैं कि हमने यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये यहाँ खर्चे में दिखा दिए। हमारी नेट agriculture income आ गई है एक लाख पैंतीस हज़ार की, इसे ऐड कर देते हैं। अब हम देखते हैं कि हमारी टोटल इनकम में इसका क्या इफेक्ट आया है। नीचे आएंगे, यहाँ पर कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम है part T I. Income from other sources में छः लाख पिछहत्तर हज़ार दिख रहे हैं और यहाँ पर हमारी agriculture income भी आ गई एक लाख पैंतीस हज़ार की, कंफर्म कर दिया हमने। टैक्सेस पर आते हैं, कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स। यहाँ पर हम टैक्स पेबल में जाएंगे, यहाँ पर हमें पूरी कैलकुलेशंस दिखती हैं कि आपकी कौन-कौन सी इनकम पर कितना टैक्स कैलकुलेट हुआ है। शो डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर टैक्स एट नॉर्मल रेट, जो हमने अपनी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज दिखाई थी साढ़े छः लाख रुपए की, साथ में हमारी पच्चीस हज़ार की अदर इनकम भी थी, तो six lakh seventy five thousand की जो हमने इनकम दिखाई थी उस पर जो हमारा टैक्स बन रहा है वो करीब सेवेंटी फोर थाउजेंड का बन रहा है। इसके बाद इसमें नीचे लिखा है Rebate on agriculture income. आपने जो agriculture income दिखाई एक लाख पैंतीस हज़ार की, उस पर आपको रिबेट मिल गया है और वो इस टैक्स में से डिडक्ट हो जाएगा और आपका बैलेंस टैक्स नीचे आ जाएगा। जो बैलेंस टैक्स निकल कर आएगा वही हमें पे करना है।
और ये जो टैक्स पेबल बना हमारा, इसके ऊपर हमें एजुकेशन सेस भी देना होगा और साथ ही अगर इंटरेस्ट लाइबिलिटी बन रही है तो उस पर आपको इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। टोटल एग्रीगेट लाइबिलिटी आपकी यहाँ नीचे कैलकुलेट हो जाती है, जिसको कि आपको पे करना है और पे करने के बाद ही आपको आईटीआर को फाइल करना है। तो बस फ्रेंड्स, छोटा सा वीडियो था कि agriculture income को किस तरह से आईटीआर में दिखाते हैं। अगर आपको 5000 से कम की इनकम हो रही है तो आईटीआर वन में दिखा सकते हैं और अगर आपको 5000 से ज़्यादा की इनकम है तो आप आईटीआर टू में दिखाएंगे और इसके लिए आपको आईटीआर में रिबेट भी मिल जाता है अपने टैक्स पेबल के अमाउंट से। Thank you so much for watching this video. बने रहिएगा हमारे इस चैनल के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe and healthy. Bye bye.